इष्ट को मूर्ति नहीं, जागृत समझो। लेखक स्वामी सत्यरूपानन्द जी महाराज, पूर्व सचिव RAMAKRISHNA MISSION VIVEKANANDA ASHRAMA, Raipur. धैर्य भगवत प्राप्ति के लिए साधक में एक आवश्यक गुण है। हमारे मन की चंचलता जड़ है। धीरज रखकर लगातार लगे रहना है। मन की पवित्रता रखनी है। दूसरे की नकल कभी नहीं करना है। आध्यात्मिक जीवन में मन की पवित्रता का अधिक महत्व है। हमारे मन में क्या-क्या विचार आ रहे हैं, इसे गंभीरता से देखना चाहिए। बिना किसी आधार का भाव नहीं होता। भाव का तात्पर्य है हमारे मन में जो अच्छे विचार आते हैं, जैसे हम भक्ति मार्ग से जाते हैं तो हमारे मन में ईश्वरी भाव आता है। आध्यात्मिक जीवन में भाव का महत्व है। भगवान हमारा भाव देखते हैं। भगवान तो भावग्राही जनार्दन है। यदि हमारे जीवन में किसी के प्रति ईर्ष्या आएगी तो हम नष्ट हो जाएंगे। यदि हमारे मन में ईश्वरी भाव आएगा तो हमारा जीवन आनंदमय होगा। जीवन के दिन पूरे हो जाने के बाद बुरे कर्म ही तुमसे बदला लेंगे। तब गुरु और ईश्वर के सिवा कोई तुम्हें बचाने वाला नहीं है। यदि दूसरों से हम द्वेष करेंगे तो हम नरक में जाएंगे, बल्कि उसका कुछ नहीं होगा। हमें ईश्वर ने सब प्रकार की संपन्नता दी है तो अधिक से अधिक समय हमें भगवान के लिए निकालना है, भगवान को पुकारना है। जो कर्म हमें मिला है उसे भगवत प्रीत्यर्थ करने से हमारे कर्म अच्छे हो जाते हैं और हम भगवान की कृपा के अधिकारी हो जाते हैं। संसार में हमें जो भी परिस्थितियां मिली हैं वे हमारे कर्मों का ही फल है। अपने अपने कर्मों के अनुसार सबकी रुचि अलग-अलग होती है। वेदांत कहता है हम ही अपने भाग्य के विधाता हैं। कर्म अच्छे करोगे तो अच्छा फल मिलेगा, बुरे कर्म करोगे तो बुरा फल मिलेगा। अपने कर्मों के द्वारा ही मुक्ति होगी और अपने ही कर्मों के द्वारा बंधन होगा। हमें संसार में कुछ इच्छा नहीं करनी है और निष्प्रह होकर रहना है। प्रभु प्रीत्यर्थ कर्म करने से मुक्ति मिलती है। जहाँ स्वार्थ आता है वहीं बंधन में पड़ जाते हैं। हमें भगवान से संबंध स्थापित करना है, जैसा मातृत्व भाव, सखा भाव। हम कई प्रकार से भगवान की सेवा कर सकते हैं, लेकिन भावना रहने से हम सफल नहीं होते। हमारे शास्त्रों में मातृत्व भाव में पूजा करने को कहा गया है, क्योंकि मनुष्य के जीवन में सबसे पहले माँ से ही संबंध होता है। कहा गया है, या देवी सर्वभूतेषु मातृरूपेण संस्थिता कल्पना का आश्रय लेने से ही धीरे धीरे कल्पना सत्य हो जाती है। अपने इष्ट को मूर्ति नहीं समझना चाहिए, उन्हें जीवांत, जागृत, ज्योतिर्मय रूप में देखना चाहिए। ईश्वर के प्रति अपनत्व होना चाहिए, उनसे अपनत्व का संबंध जोड़ना चाहिए। हमारी पूजा और प्रार्थना मशीन जैसी नहीं होनी, अपितु भावपूर्ण होनी चाहिए। हमको ईश्वर से ईश्वर को ही मांगना चाहिए। सारी सुविधाएं मिलने के बाद अधिकांश लोग दुखी हैं। हमें सोचना चाहिए कि हम रामकृष्ण भावधारा से क्यों जुड़े हैं। स्वार्थ के लिए जुड़े हैं तो शांति नहीं मिलेगी, यदि भगवान के लिए जुड़े हैं तो भक्ति मिलेगी। अपने मन की अशांति को दूर करने के लिए भगवान से प्रार्थना करनी चाहिए कि भगवान मेरा भी कल्याण हो और सबका कल्याण हो। दूसरों के लिए प्रार्थना करने से अपना ही कल्याण होता है। प्रार्थना से, जप करने से हमारे मन में स्थिरता और शांति आ जाती है। प्रार्थना में बहुत शक्ति है। उसके बाद मन में शांति प्राप्त करने के लिए हमें सामर्थ्य के अनुसार दूसरों की भगवत भाव से सेवा करनी चाहिए, लेकिन प्रतिदान की आशा नहीं रखनी चाहिए। पर निंदा और पर चर्चा से बचना चाहिए, द्वेष से बचना चाहिए। जो हमको मिला है उसी में संतुष्ट रहना चाहिए, नहीं तो मन को कष्ट होगा। सबके तनाव का एक ही कारण है कि हम यह नहीं सोचते हैं कि हम क्या चाहते हैं। हम संसार को चाहते हैं या भगवान को। संसार में अशांति होगी, शांति तो भगवान के श्री चरणों में शरणागति से होती है। जिस प्रकार मिट्टी का शरीफा या हाथी देखने पर सचमुच के शरीफे या हाथी की याद आती है, उसी प्रकार ईश्वर की प्रतिमा देखने पर ईश्वर का ही स्मरण होता है। ओम शांति।